Hello B.Sc first year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc first year Botany के फर्स्ट सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी। दोस्तों इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे एक most important short question mycorrhiza. Mycorrhiza के बारे में बीएससी एमएससी के एग्जाम पेपर में दो नंबर में या साढ़े तीन नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। दो हज़ार बाईस के लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। जितने भी बीएससी के स्टूडेंट हैं इसको अच्छी तरह से नोट डाउन करेंगे और इसको अच्छे से समझेंगे कि Mycorrhiza बेसिकली होता क्या है, और इसका डायग्राम भी आप लोग नोट डाउन करेंगे। तो बीएससी स्टूडेंट, यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए Mycorrhiza. स्टूडेंट, जितने भी हायर प्लांट्स होते हैं, हायर प्लांट्स के अंदर कौन-कौन से प्लांट्स रखे गए हैं, जैसे एंजियोस्पर्म या जिम्नोस्पर्म। हायर प्लांट्स की जड़ों व जो फंजाई के जो तंतु होते हैं, फंजाई के जो फिलामेंट के बीच एक symbiosis, एक सहजीवी संबंध, एक रिलेशनशिप पाया जाता है। इसी को हम कहते हैं Mycorrhiza. आई होप आपको अच्छे से समझ में नहीं आया होगा। जैसे देखिए जिम्नोस्पर्म प्लांट होते हैं, उनकी जड़ों में कवक के कुछ फिलामेंट होते हैं, वो आपस में ऐसे रहते हैं जैसे एक दूसरे को प्रॉफिट पहुंचा रहे हों, एक एसोसिएशन देखने को मिलता है, उसी को हम Mycorrhiza कहते हैं। जनरली प्लांट और फंजाई इस एसोसिएशन या सहचर्य में एक दूसरे को प्रॉफिट पहुंचाते हैं, यानी लाभ पहुंचाते हैं। परंतु कभी-कभी फंजाई जो होता है वो कंप्लीटली पैरासाइटिक के फॉर्म में पाया जाता है, यानी पूरी तरह से परजीवी पाया जाता है। जब फंजाई फिलामेंट जड़ की सतह पर वृद्धि करते हैं तो इसे हम बोलते हैं Ectotrophic Mycorrhiza. और जब ये जड़ को भेदित करके उसको पेनिट्रेट करके उसके टिश्यूज में ग्रोथ करते हैं तब इसको कहते हैं हम Endotrophic Mycorrhiza, राइट। तो कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में ऐसे भी पूछा जाता है what is ectotrophic mycorrhiza और what is endotrophic mycorrhiza. Ecto का मतलब क्या होता है? बाहरी, यानी कि जब कवक के जो फिलामेंट होते हैं वो जड़ की सतह पर वृद्धि करते हैं, यानी कि सरफेस पर वृद्धि करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं Ectotrophic Mycorrhiza. और जब वो उसको पेनेट्रेट करके, यानी जड़ को पेनेट्रेट करके जब वो उसके अंदर टिश्यूज में ग्रोथ करता है तो उसको हम बोलते हैं endotrophic mycorrhiza, right. Ectotrophic mycorrhiza में महीन मूलिकाएं आभासी पेरेन्काइमा कवक उत्तकों के आच्छद में घिर जाती है और यह कवक उत्तक यानी कि यह फंजाई टिश्यू प्लांट की कॉर्टेक्स सेल्स को शाखाएं भेजता है। Ectotrophic Mycorrhiza अनेक वन वृक्षों जैसे कि पाइनस, सिड्रस, फैगस आदि में पाया जाता है, जबकि Endotrophic Mycorrhiza जो होता है वो सामान्यतः ऑर्किड व एरिकेसी के सदस्यों में उपस्थित होता है। इसमें कवक जड़ के अंदर प्रवेश कर सुनिश्चित परतें निर्मित करता है, तो इस टाइप से जड़ जो होती है वो अंदर से इन्फेक्टेड होती है। परंतु फंजाई फिलामेंट प्लांट के हरित उत्तकों को, यानी कि जो ग्रीन टिश्यूज होते हैं, उनको अफेक्ट नहीं करते, उनको प्रभावित नहीं करते हैं और इस प्रकार से पोषक को हानि नहीं पहुंचती। वैसे तो सहजीवी संबंध की प्रकृति की कई प्रकार से व्याख्या की गई है, परंतु किस प्रकार कवक लाभदायक क्रिया दर्शाता है यह सुनिश्चित नहीं है।
जैविक दृष्टि से Mycorrhiza अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह वृक्षारोपण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कुछ चीर स्थायी पौधे में कुछ माइकोराइजी कवक के मूल ट्यूबर उत्प्रेरित करते हैं। कवक का सहजीवी संबंध उच्च पादपों यानी हायर प्लांट्स की जड़ों के साथ Mycorrhiza में मिलता है और यह Ectotrophic जैसे पाइनस के केस में और Endotrophic जैसे आर्किड के रूप में मिलते हैं। सो स्टूडेंट, ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं, ये डायग्राम आप लोग Mycorrhiza का बना सकते हैं, जिसमें ये जो आप देखेंगे ये है Ectotrophic Mycorrhiza और ये है Endotrophic Mycorrhiza. जिसमें आप देखेंगे टिश्यूज को पेनेट्रेट करके जो फंजाई के फिलामेंट्स है वो टिश्यूज के अंदर ग्रोथ करते हैं। तो अंदर के लिए हम कहेंगे Endotrophic Mycorrhiza और बाहरी के लिए जो कि सरफेस पर होता है उसे हम बोलेंगे Ectotrophic Mycorrhiza. तो ये दोनों डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होता है अलग से पूछा जाता है what is endotrophic mycorrhiza, तो उसमें आप लोग Endotrophic Mycorrhiza को एक्सप्लेन करेंगे और ये डायग्राम सिर्फ बनाएंगे। अगर Ectotrophic बोला जाए तो ये डायग्राम आप लोग बनाएंगे, राइट। सो स्टूडेंट, ये था आपका शॉर्ट क्वेश्चन जो कि दो नंबर में आपसे पूछा जा सकता था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।